हेलो एवरीवन, तो दोस्तों आज हम आप ही के रिक्वेस्ट पे गोश्त वाली दाल, जिसे हम Dalcha कहते हैं, इसकी रेसिपी लेकर आए हैं। इसे बनाना बहुत ज़्यादा आसान है और ये बहुत स्वादिष्ट बनती है, लेकिन बनाने का तरीका बिल्कुल अलग है जो बावर्ची शादियों में बनाते हैं। तो चलिए फिर इस नई रेसिपी को देख लेते हैं। तो सबसे पहले हमें एक कप चना दाल लेनी है और इसे हमने धोकर लगभग तीन से चार घंटे भिगो कर रखा था। अब इसे हमें प्रेशर कुकर के अंदर डालना है। दोस्तों आज की रेसिपी बहुत जल्दी बनेगी और बावर्ची भी इसी तरीके से ये दाल बनाते हैं। अब इसमें डालेंगे हम 300 ग्राम धुला हुआ गोश्त। गोश्त को भी आपको दाल के साथ ही डालना है। साथ ही हमें डालना है इसके अंदर कुछ खड़े मसाले। तो मैंने एक तेज़पत्ता, छोटा टुकड़ा दालचीनी, पाँच से छः काली मिर्च, दो हरी इलायची, एक काली इलायची और तीन से चार लौंग डाले हैं। साथ ही मैंने एक बड़ी प्याज भी डाली है और एक छोटा टमाटर डालेंगे। अब इसमें डालेंगे हम नमक। नमक हमारे स्वाद अनुसार डालना है, आधा चम्मच हल्दी पाउडर और दो ग्लास हमें पानी डालना है। दोस्तों इस तरीके से आप ये गोश्त, दाल वाली गोश्त या जिसे हम Dalcha कहते हैं, ये बनाएंगे तो ये ज़्यादा टेस्टी और जल्दी बन जाती है। इसे अच्छे से मिक्स करना है और इसका ढक्कन लगाकर हमें इसे अच्छे से पकाना है तब तक जब तक दाल और गोश्त गल नहीं जाता। तो मैंने यहाँ पर दो से तीन विज़ल लगाने के बाद लगभग पंद्रह से बीस मिनट इसे धीमे आंच पर रखा था। और ये देखिए दोस्तों, अब कुकर का प्रेशर डाउन हो चुका है। हमने इसे देखा तो दाल और गोश्त दोनों अच्छे से पक चुके हैं। और मैं आपको दिखाती हूँ, देखिए जैसे मैं चम्मच से दाल को मैश कर रही हूँ तो ये बहुत अच्छे से पक चुकी है। इस तरीके से आपको दाल को पकाना है और साथ ही साथ मैं आपको गोश्त भी दिखाऊंगी कि ये भी अच्छे तरीके से पक चुका है। मतलब दोनों चीज़ें अच्छे से पकनी चाहिए। और साथ ही जो हमने प्याज, टमाटर और जो मसाले डाले हैं ना, वो भी अच्छे से पक जाते हैं और उसका फ्लेवर भी इसमें लाजवाब आता है। तो दोस्तों बहुत बेहतरीन रेसिपी है। अब इसे हमें अच्छे से विस्क करना है क्योंकि दाल को हमें अच्छे से फेंटना है। और ये देखिए दोस्तों, दाल भी अच्छे से मिक्स हो चुकी है और जो गोश्त है वो भी ऐसा ही है। ऐसा नहीं कि हमने दाल को मैश किया तो गोश्त इसमें से पूरा बिखर गया है, ऐसा भी नहीं है, आप देख सकते हैं। अब चलिए इसका हमें मसाला बनाना है। तो यहाँ पर मैंने लिया है एक चम्मच खड़ा धनिया, आधा चम्मच लेना है हमें ज़ीरा, आधा चम्मच लेंगे हम सौंफ, साथ ही हमें लेना है इसमें तीन से चार लौंग और चार से पाँच हमने काली मिर्च भी ली है, इसे भी हमें डाल देना है। साथ ही साथ डालेंगे हम इसमें एक मैंने इलायची ली है, छोटी इलायची है, इसके हमें दाने निकाल लेने हैं और फिर इसमें ऐड करना है। तो ये जो मसाला है एक वो मैजिकल मसाला है जिससे आपका दाल वाला गोश्त वाला Dalcha बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगा। और जैसे आप शादियों में या फिर बावर्ची बनाते हैं ना, बिल्कुल यही रेसिपी है और इसे आप घर पर ज़रूर ट्राई कीजिए। तो ये मसाला जो है जैसे ही भुन जाए, थोड़ा इसका कलर चेंज हो जाएगा, तब हमें इसे और गैस को बंद करके इसे हमें डालना है ग्राइंडर जार में और फिर इसे हमें पीस लेना है। तो दोस्तों, इस मसाले को आप पीस कर रख भी सकते हैं, इसे स्टोर भी कर सकते हैं। चलिए, हमने इसे ठंडा होने के बाद जार में डाल दिया है और ये देखिए दोस्तों, जैसे आप पीसेंगे ना, बहुत ही बढ़िया खुशबू आती है। इसे हमें एक साइड रखना है। कढ़ाई में हमें लेना है दो चम्मच तेल और इसमें डालेंगे हम एक टमाटर जिसे हमने पीस लिया है। साथ ही डालेंगे हल्दी पाउडर, थोड़ा सा डालेंगे हम धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और यहाँ पर मैंने कसूरी मेथी डाली है और एक चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट। दोस्तों, इसमें लाल मिर्च और धनिया पाउडर आप आपकी इच्छा अनुसार भी डाल सकते हैं। अच्छे से मिक्स करने के बाद इसे हमें भूनना है। तो भूनने के लिए हम थोड़ा सा पानी डालेंगे क्योंकि इसकी जो स्मेल, कच्ची स्मेल है ना, वो आनी नहीं चाहिए क्योंकि हमने लहसुन अदरक और जो सूखे मसाले डाले हैं ना, उसे अच्छे से पकाना है। अब इसमें हम डालेंगे ये मैजिकल मसाला जो हमने रेडी किया है और इसे डालकर भी हमें अच्छे से पकाना है। जैसे ये अच्छे से भून जाएगा तब हम इसमें दाल और गोश्त को डाल देंगे। तो दोस्तों, आपको अगर जल्दी हो तो आप दाल और गोश्त को पकाने के लिए रख दीजिए और बाद में मतलब उसी बीच आप ये मसाला भून सकते हैं, जिससे आपके दो काम एक साथ हो जाएंगे। ये देखिए दोस्तों, अब मसाला भुन चुका है, हमने दाल और गोश्त डाल दी है। थोड़ा सा पानी डालेंगे और यहाँ पर थोड़ा सा खटाई बहुत अच्छा लगता है इसमें, तो इसमें थोड़ी इमली डालिए। फिर हम इसमें डालेंगे हरा धनिया और पुदीना और इसे मिक्स करना है। दोस्तों, आपको अगर इसमें लौकी डालनी हो तो आप इसमें लौकी भी डाल सकते हैं, बहुत ही बढ़िया स्वाद आता है, लेकिन मैंने नहीं डाला है। और अच्छे से मिक्स करने के बाद हमें इसे अच्छे से पकाना है। तो अगर आपको इसमें नमक कम लगे तो आप डाल सकते हैं, मैंने इसमें थोड़ा नमक डाला है। और दोस्तों, अब इसे हमें 15 से 20 मिनट धीमी आंच पर पकाना है क्योंकि दाल जितनी अच्छे से धीमी धीमी आंच पर पकती है ना, फ्लेवर उसका उतना ही ज़्यादा बढ़िया आता है। चलिए, अब दाल पक चुकी है, इसका तड़का बनाते हैं। तो मैंने यहाँ पर थोड़ा सा तेल और बटर लिया है और अब इसमें डालेंगे हम कुछ कलियाँ लहसुन की बारीक कटी हुई, तीन हरी मिर्च जिसे हमने स्लिट किया है और एक प्याज डालेंगे जिसे हमने स्लाइस कट किया है। अब प्याज को हमें थोड़ा सा ब्राउन होने तक भुनना है। दोस्तों, दाल के ऊपर ये प्याज और लहसुन का तड़का बहुत बहुत अच्छा लगता है, तो इसे आप ज़रूर डालिए, बावर्ची भी डालते हैं। तो देखिए, प्याज ब्राउन हो चुकी है और इस तड़के को दाल के ऊपर डाल देना है और इसे मिक्स करना है। यकीन मानिए दोस्तों, ये गोश्त वाली दाल या जिसे हम Dalcha कहते हैं, बहुत ज़बरदस्त लगती है। एक बार ज़रूर बनाइएगा और आपकी फैमिली मेम्बर को ज़रूर खिलाइएगा। तो ये रेसिपी आपको कैसे लगी दोस्तों? बिल्कुल नई है, बिल्कुल डिफरेंट है और बनती बहुत आसानी से। रेसिपी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और हमारे नए चैनल को जो नॉनवेज और streetfood के लिए जाना जाता है उसे सब्सक्राइब करना ना भूलिए। दोस्तों, मिलते हैं अगली नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय और इस रेसिपी को एंजॉय कीजिए।